लागडाउन के दोरान आने परदेशों में फसेश शर्मिकों के घर वाफसी के बाद उत्तर परदेश की योगी सरकार उन्हें उन्हीं के गाउं या छेद में रोजगार देने की कोशिश में लगी हुई है इसके लिए सरकार मन्रेगा में सबसे अधिक रोजगार देने पर जोर दे रही है जिसके संबने मुक्विकास अधिकारी हर्शिता माथूर ने बताया कि काफी बड़ी संख्या में दूसरे परदेशों के शर्मिक गोरकपूर जन्पद में आए हैं जिसमेंसे 10,998 शर्मिकों के नए जाबकार बनाए गए हैं जिसके लिए गोरकपूर को परदेश में सबसे अधिक जाबकार बनाने का अस्थान प्राप्त हुआ है सीडियो हर्शिता माथूर ने कहा कि पर्यास यही है कि अधिक से अधिक शर्मिकों को रोजगार से जोड़ा जाए जिससे उनकी आमदनी मौहिया हो इस समद में गुरखपूर नीज से विशेश बात करते वे मुक्विकास अधिकारी हर्शिता माथूर ने कहा जो शर्मिक बाहर से आ रहे हैं शाषन का निर्देश है और श्रीश पात्मिकता है कि इन सभी शर्मिकों को लोकली भी काम दिलवाया जाए जिसके लिए सबसे जाधा जोर ग्रामीन शेत्रों में मनरेगा पर दिया गया है गोरफपुर जनपद में भी जैसा कि सभी लोगों को विदित है काफी बड़ी संख्या में श्रमिक यहां आए हैं और जो श्रमिक हमारे आईसोलेशन सेंटर्स में या होम कॉरेंटीन में गए थे उसमें एक पांस दिनों का अभ्यान चलाया गया था जिलादिकारी महुद प्रयास यही है कि उनको दोनों तरह से श्रमिकों को जोड़ा जाए जिससे कि उनकी जो आमदनी है वो हो जाए और उनको जो आर्थिक संकट का सामना ना करना पड़े इसमें दोनों तरह से हमने कोशिश किया है मनरेगा में गामी ने इलाकों में काम दिया जा रहा है साथ ही जो कारदाई संस्थाएं सरकारी है जहां पर अकुशल श्रमिक की आवश्यक्ता है तो उनकी भी चार्टिंग की गई है और उनको भी करदाई संस्थाओं को अप्लब्ट कराए कि उनको मनरेगा में पहले भी सरकार ने ये मदद दी है कि जो लमबित भुकतान थी मनरेगा में वह लबित कि अंब भुचतान भी हुआ है जो बचे हुए मनरेगा के मज़तूर है उनको राशनकार आधी भी बनाय जा रहा है तो इस तरह से अन्य भी जो परिशानियां हैं उनका भी सरकार ध्यान दे रहे हैं